पिछले चार दिनों से हित ज्योति आधार फाउंडेशन की देखभाल में होने के कारण हित ज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ ने अनेक वृद्धाश्रम में उन्हें रखने हेतु आश्रम संचालकों से उनके लिए अनुरोध किया गया है, लेकिन ज्ञानेश्वर चलने फिरने तथा उठने बैठने में असमर्थ थे, इसलिए उनके सभी शारीरिक विधियां मौके पर ही होने से उन्हें कोई भी वृद्धाश्रम उन्हें लेने के लिए तैयार नहीं थे। फिर उनकी हालत देखते हुए हित ज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ ने उन्हें चार दिन तक अपने ही घर पर रखकर उनकी देखभाल करने लगे, लेकिन 21 नवंबर की दोपहर अचानक चाय देने गए तो देखा कि उसकी किसी भी प्रकार की शारीरिक हरकत नहीं होती दिखी। उसे सामने सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया। डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। तब उसकी बेटी को सूचना दी गई, लेकिन बेटी को आने में देर तथा उसकी आर्थिक परिस्थिति कमजोर होने से आखिरकार मृतक की लड़की ने हितेश बंसोड़ को दाह संस्कार करने की विनती की, जिसके चलते हित ज्योति ने ग्रामीण स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र के डॉक्टर पराग जायसवाल तथा थानेदार सावनेर से सभी कानूनी मामले पूरे करने के बाद शाम करीब छह बजे रामगणेश गडकरी स्मशान घाट पर उनका विधिवत अंतिम संस्कार कर मानवता अभी जीवित है का परिचय दिया। सामाजिक कार्य करते समय कई चीजों का सामना करना पड़ता है। हर व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी को पीछे छोड़ देता है। हम जैसे सामाजिक कार्यकर्ता को अधिकारियों से वह मदद नहीं मिल पाती है जिसकी उन्हें जरूरत होती है, लेकिन हित ज्योति फाउंडेशन हमेशा ही अपने दायित्व को बखूबी निभाकर समाज में अपनी अमिट छाप छोड़ता है। मृतक ज्ञानेश्वर के अंतिम संस्कार के अवसर पर हित ज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ ने मृतक को मुखाग्नि दी। इस अवसर पर पीयूष सूर्यवंशी, राजेश शिंदेवार, तुषार महल्ले, दिग्विजय मोरे, श्याम नहारकर, सावनेर पुलिस स्टेशन के एआई संजय शिंदे, मोरेश्वर नागोसे, रवि मेश्राम आदि सहित प्रमुखता से उपस्थित थे। वहीं समाज सेवी हितेश बंसोड़ के पुत्र प्रहार ने अपने पिता के नक्शे कदम पर चलते हुए अंतविधि के सभी कार्यों में सहभागी होकर भविष्य में समाज सेवी होने का अल्प सा परिचय दिया। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढुंडेले की रिपोर्ट।